यशायाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय 26 उस समय यह गीत यहुदा देश में गाया जाएगा कि हमारा तो एक दुर्ण नगर है उसकी शहर पनाह और गढ़ का काम देने के लिए वह उद्धार को नियुक्त करता है फाटकों को खोलो कि सच्चाय का पालन करने वाली एक धर्मी जाती प्रवेश करें जिसका मन धीरज धरे हुए है उसकी तु पुर्ण शान्ति के साथ रक्षा करता है क्योंकि वह तुझ पर भरोसा किये हुए रहता है यहवा पर सदा सरवदा भरोसा किये रहो क्योंकि प्रभु यहवा सनातन शत्तान है वह तो उचे पदवालों को जुका देता जो नगर उचे पर बसा है उसको वह नीचे कर देता है वह उसको भूमी पर गिराकर मिट्टी में मिला देता है वह दिनों के पाओं और दरीदों के पैरों से रोंदा जाएगा धर्मी का मारग सच्चाई है तू जो आप सच्चाई है तू धर्मी की अगवाई करता है हे यहवा सच्च मुझ हम लोग तेरे नयाय के कामों की बाट जो होते आये हैं तेरे नाम और तेरे स्मरन की हमारे प्रानों में लालसा बनी रहती है रात के समय मैंने अपने जी से तेरी लालसा की है मैं अपने संपुर्ण मन से यतन के साथ तुझे ढूंडता हूं क्योंकि जब तेरे नयाय के काम पूत्वी पर प्रगट होते हैं तब जगत के रहने वाले धर्म को सीखते हैं दुष्ट पर चाहे दया भी की जाए तो भी वह धर्म को न सीखेगा धर्मराज्य में भी वह कुटिलता करेगा और यहवा का महात्म्य उसे सूज न पड़ेगा हे यहवा मेरा हाथ बढ़ाया हुआ तो है पर वे देख नहीं सकते परंतु वे जानेंगे कि तुझे प्रजा के लिए कैसी जलन है और जलाएंगे और तेरी बैरी आग से भस्म होंगे हे यहवा तु हमारे लिए शान्ती ठेरेगा जो कुछ हमने किया है उससे तु हीने हमारे लिए किया है यहवा तुझे छोड। और और स्वामी हम पर प्रभुता करते तो थे परंतु तेरी कुरुपास से हम केवल तेरे ही नाम का गुनवादन करेंगे करेंगे वे मर गए है फिर कभी जीवित नहीं होगे उनको मरे हुए बहुत दिन हुए फिर वे नहीं उठेंगे तुने उनका विचार करके उनको ऐसा लाश किया कि वे फिर स्मरंण में नव आएंगे तुने जातिको बढ़ाया है तुने अपनी महमा दिखाई है और उस उख में वे तुझे स्मरन करते थे, जब तु उन्हें ताड़ना देता था, तब वे दबेश्वर से अपने मन की बात तुझ पर प्रगट करते थे, जैसे गर्भवति स्त्री जन्ने के समय एटती और प्रिडों के कारण चिल्ला उठती है, हम लोग भी यह है यह होआ, तेरे सामने वैसे ही हो जाएंगे, हो गये है, हम भी गर्भवति हुए, हम भी अइठे, हम मानो वायु ही जन्माए, हमने देश के लिए उधर का कोई काम नहीं किया, और उन्हें जगत के रहने वाले उत्पन्न होए, तेरे मरे हुए लोग जिवित होगे, मेरे मुर्दे उठ कुदों को लवटा लेती है, है मेरे लोगों, आओ, अपने अपनी कोठ्वी में प्रवेश करके किवाडों को बंद कर दो, जब तक क्रोध शांतन हो, तब तक अर्थात पल भर अपने आपको छिपा रखो, क्योंकि देखो, यहोवा पुथ्वी के निवासियों को अधर्म का दंड देने के लिए अपने स्थान से चला आता है, और पुथ्वी अपना खून प्रगट करेगी, और घात की यहोँ को फिर नच्छिपा रखेंगी.